दोस्तों, इस पर्टिकुलर लेक्चर में हम पिछले 1.5 इयर्स में जो भी लोकेशन न्यूज़ में रही, जो prelims 2024 upsc सिविल सर्विसेज में पूछी जा सकती है, तो वो क्यों पूछी जा सकती है और हमें कौन-कौन सी लोकेशंस को प्रिपेयर करके जाना चाहिए, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम ये जानने की कोशिश करेंगे ताकि आप लोग उन लोकेशंस को अच्छे से, मजबूती से पकड़ उस पर बना पाओ। जैसे कि आप लोगों की डिमांड लगातार मेरे पास आ रही है कि हमें बहुत सी इंपॉर्टेंट हाई यील्डिंग टॉपिक्स को बता दो ताकि हम हमारे कॉम्पिटिटर से एक एज ले पाएँ आखिरी टाइम पे उन चीज़ों को जल्दी जल्दी पढ़ के और याद रख के। तो उसी सीरीज़ में ये नेक्स्ट टॉपिक है जो बात करेगा मैपिंग के बारे में। इसके प्रीवियस भी मैं बहुत से वीडियोस को अपलोड कर चुका हूँ, जैसे कि पॉलिटी, जैसे कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी, जैसे कि इकोनॉमी एक्सेट्रा। उन टॉपिक्स को जाके ज़रूर देखना, वो बहुत बहुत ज़्यादा हाई यील्डिंग टॉपिक्स हैं, आपको prelims 2024 में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। जो भी मेजर इंस्टीट्यूट्स या स्टूडेंट्स जो प्रिपेयर कर रहे हैं उनसे वो टॉपिक्स भूल जाते हैं या छूट जाते हैं, क्योंकि जब वो टॉपिक बहुत ज़्यादा न्यूज़ में नहीं रहते तो हमें लगता है कि वो इम्पोर्टेंट नहीं है। मगर मैंने आपको वहाँ बताया है with the help of articles कि अलग-अलग न्यूज़पेपर में कैसे और कितने आर्टिकल्स आए, तो जाके ज़रूर देखो, बहुत बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी और समझ में आएगा आपको कि वो ज़रूरी टॉपिक्स क्यों हैं। चलिए अब बात करते हैं टेम्पल्स की। आप में से किसको नहीं पता कि राम मंदिर जो नगर स्टाइल पे बेस्ड टेम्पल है वो कितना न्यूज़ में रहा, आप सब जानते हो। क्या आपको नहीं लगता कि हमारी गवर्नमेंट टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए टेम्पल्स के पिलग्रिमेज क्या बना रही है, सर्किट। इन सर्किट के बारे में आपसे पूछा जाएगा। क्या आपको नहीं लगता कि चार धाम यात्रा के बारे में आपको पता होना चाहिए? क्या आपको नहीं लगता कि टेम्पल में कितने ज्योतिर्लिंग है भारत में? क्या आपको नहीं लगता भारत में कितने सन टेम्पल हैं जिस पे upsc प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भरे पड़े, भरे पड़े, वो आपको पढ़ के जाना चाहिए? क्या आपको ये नहीं लगता कि उन टेम्पल्स के आसपास कोई मेजर हिल, कोई मेजर नदी अगर फ्लो कर रही है तो वो आपको पढ़ के जाना चाहिए? तो टेम्पल का जो टॉपिक है वो बहुत बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो चुका है। तो जो इम्पॉर्टेंट टेम्पल्स हैं भारत के, जो ज्योतिर्लिंग है और जो सन टेम्पल है, ये तो आपको एटलीस्ट पढ़ के जाना ही पड़ेंगे, there is no option for it. तो यहाँ पे जैसे कि आप लोग जानते हो, हम लोगों ने पूरे इंपॉर्टेंट टेम्पल्स की, ज्योतिर्लिंग की और सन टेम्पल की मैपिंग को कर लिया है।
आप लोग इसको बहुत अच्छे से पढ़ के जाना, एक एक स्टेट में कौन से टेम्पल लोकेटेड हैं वो आपको पता होना चाहिए। साथ ही आप लोगों ने होयसाला टेम्पल के बारे में तो सुना ही होगा, तो होयसाला के जो तीन टेम्पल हैं वो भी न्यूज़ में थे। आप में से ये बात कौन नहीं जानता कि केरला का सबरीमाला टेम्पल कंट्रोवर्सी में बना रहता है, रामेश्वरम लगातार पूरे साल न्यूज़ में चलता रहता है। ये सारी चीज़ें आपको पढ़ के जानी है। तो पहला टॉपिक हो गया हमारा टेम्पल। इसके बाद में आप में से किसको ये बात नहीं पता कि वॉल्केनोज जो हैं वो लगातार फट रहे हैं? आप में से किसको नहीं पता कि रिसेंट में कहाँ कहाँ पे वॉल्केनोज फटे? तो जितने भी वॉल्केनोज पूरे साल में न्यूज़ में रहे हैं, जैसे फ्रेगर्जाल फॉल, इसको पढ़ भी नहीं पा रहा हूँ मैं, आपको भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, मगर याद रखने की ज़रूरत है कि कहाँ पे लोकेटेड है ये। बहुत ही रिसेंट में न्यूज़ में था। आपको टोंगा, मेरापी, क्राकोता, कामचाका पेनिनसुला पे जो फटा, ये सारे वॉल्केनो पूरे साल न्यूज़ में थे। आपको एटलीस्ट ऐसे 10 से 12 जो हमने साल भर न्यूज़ में वॉल्केनोज देखे उसके बारे में आपको पढ़ के जाना चाहिए। इसके बाद में दोस्तों आप में से किसको ये बात नहीं पता है कि भारत मेनलैंड से कनेक्ट करने की कोशिश कर रहा है अंडमान एंड निकोबार आइलैंड को? आप में से किसको ये बात नहीं पता कि हजारों करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट लॉन्च हो चुका है जिसके थ्रू ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क को बिछाया जा रहा है मेनलैंड से अंडमान एंड निकोबार आइलैंड पे, ताकि इंटरनेट की कनेक्टिविटी हो, ताकि लोग वहाँ पे जाके स्टे कर सकें। ये स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट लोकेशन है। अंडमान एंड निकोबार आइलैंड में एक इतना कंट्रोवर्शियल मुद्दा चल रहा है कि हम वहाँ पे एक बहुत मासिव चंक ऑफ लैंड को डिफॉरेस्टेशन कर रहे हैं, फॉरेस्ट को हटा रहे हैं उस एरिया को डेवलप करने के लिए। विश्वास मानो अंडमान एंड निकोबार आइलैंड की ट्राइब्स हो, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड के अलग अलग आइलैंड्स के नाम हो, वहाँ के पैसेज हो, वहाँ की स्ट्रेट हो, ये सब पूरे साल भर न्यूज़ में बना रहा है। इतने सिंपल क्वेश्चन वो पटकेंगे आपको कि बताओ जो हाईएस्ट पॉइंट है अंडमान एंड निकोबार का वो क्या है। एक और क्वेश्चन पटक देंगे कि वो पॉइंट कहाँ पे लोकेटेड है, ग्रेटर निकोबार में है, स्मॉलर लिटिल अंडमान में है, मिडिल में है, कहाँ पे है, ऐसे क्वेश्चन पूछेंगे। गैलेथिया बे कौन नहीं जानता इसको, ये क्वेश्चन पूछेंगे। यूपीएससी पहले भी क्वेश्चन पूछ चुका है कि ये जो अंडमान एंड निकोबार आइलैंड है ये इंडोनेशिया से ज़्यादा पास में है या भारत के मेनलैंड से। ऐसे मल्टीपल क्वेश्चन आपको अंडमान एंड निकोबार आइलैंड से देखने को मिलेंगे। अब क्योंकि मालदीव्स न्यूज़ में था तो हमारा लक्षद्वीप प्रमोट कर रहे हैं हम लोग, हमारे मोदी जी वहाँ पे गए। लक्षद्वीप के बारे में आपको एक एक चीज़ पता होनी चाहिए कि लक्षद्वीप आइलैंड इक्वेटर के ऊपर आता है या नीचे आता है, लक्षद्वीप आइलैंड में कौन-कौन सी खास चीज़ें हैं, जैसे कि कोरल रीफ्स हैं, स्नॉर्कलिंग क्या होती है, सारी चीज़ें, ठीक है। तो ये दोनों अंडमान और लक्षद्वीप आपको पढ़ के जाने ही हैं। इसके बाद में दोस्तों अभी बहुत ही रिसेंट में हम लोगों ने अफ़गानिस्तान में अर्थक्वेक को देखा, ठीक है। और अफ़गानिस्तान में ही क्यों, हम लोग मल्टीपल टाइम अलग-अलग जगह पे अर्थक्वेक की बातें सुन रहे हैं। हाँ, अब टर्की में आया तो उस रीजन को हम छोड़ सकते हैं, मगर ये तो हमसे चिपका हुआ देश है। तो आप लोगों को ये जो प्लेट्स होती हैं इनके बारे में एकदम अच्छे से पता होना चाहिए। आपको पता होना चाहिए कि जो हमारे हिमालयज़ हैं ये किन दो प्लेट के टकराने से बने, हमारे भारत के आसपास कौन-कौन सी प्लेट रिसाइड करती हैं, ये तो आपको आना ही चाहिए, ठीक है। और बड़ी आसान सी बात है, अगर आप ध्यान से दो बार भी पढ़ लोगे ना तो आप इसका क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल आसानी से कर पाओगे, आपको किसी की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। मगर आपको ध्यान से ये चीज़ करनी तो पड़ेगी। इसी के साथ साथ दोस्तों अगर आप देखोगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को उठा के तो आपको चार से पाँच ऐसे टॉपिक दिखेंगे मैपिंग के जो हर साल upsc पूछ रही है, मगर हर बार स्टूडेंट्स उसे छोड़ के जा रहे हैं, हर बार। वो है इंफ्रास्ट्रक्चर। अब वो क्वेश्चन भले ही पोर्ट्स पे पूछें या भले ही वो क्वेश्चन डेडिकेटेड फ्लाइट कॉरिडोर्स पे पूछें या भले ही वो नेशनल हाईवेज पे क्वेश्चन पूछें, मेजर ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर पे पूछें या नॉर्थ साउथ कॉरिडोर पे पूछें, आपसे वो क्वेश्चन बनने चाहिए। तो इंफ्रास्ट्रक्चर की सीरीज़ में आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें करके जानी ही पड़ेंगी। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, यहाँ पे आपको दिख रहा है नॉर्थ साउथ कॉरिडोर, यहाँ पे दिख रहा है ईस्ट वेस्ट, यहाँ पे दिख रहा है भारतमाला और यहाँ पे दिखेगा आपको सागरमाला, ठीक है, सागरमाला भी है वो पोर्ट्स के लिए, इसलिए यहाँ नहीं दिखेगा। अब मुद्दा ये है कि यहाँ पे diamond quadrilateral, golden quadrilateral, east west, north south, इनकी जो मेजर सिटीज़ हैं वो आपको पता होनी चाहिए। अब पता ऐसे नहीं होगी कि आप इनको बैठ के रट लो, पॉसिबल ही नहीं है। इसीलिए कहते हैं कि जब एक स्टूडेंट पूरे साल भर पढ़ता है ना, तभी उसकी एग्ज़ाम निकलती है। अब ये चीज़ अगर आप आखिरी टाइम पे याद करने जाओगे तो आपको बहुत मुश्किल होगी, मगर करना पड़ेगा। हमने ये चीज़ें साल भर रटी हैं। तो जो नए स्टूडेंट्स हैं उनके लिए थोड़ी सी शायद चीज़ टफ हो जाएगी अगर उन्होंने अभी तक इसको प्रिपेयर नहीं किया है तो, मगर करके ज़रूर जाना। पोर्ट्स पे क्वेश्चन पूछ लिया उन्होंने, मैपिंग सोच के देखो, नॉर्थ से साउथ कॉरिडोर अगर उन्होंने पूछ लिया कि भैया श्रीनगर से चालू हुए तो इस नॉर्थ से साउथ में कौन-कौन सी मेजर सिटीज़ आती हैं। अब इस क्वेश्चन का जवाब कैसे निकलेगा पता है आपको? ऐसे नहीं निकलेगा कि एक एक सिटी बैठ के रट रहे हैं। इस क्वेश्चन का जवाब निकलेगा कि बच्चा वहां पे एक दिमाग लगाएगा कि यार मैंने जब मैप देखा था, मुझे पढ़ाया गया था, तो मैंने देखा था कि मैप कुछ इस तरीके से जाता है। बस अगर उसने इतनी चीज़ भी पकड़ ली ना, तो क्योंकि उसने साल भर पढ़ाई की है तो उसे पता है कि यहाँ यहाँ पे कौन कौन सी लोकेशन आती है, तो वो ऑप्शंस में से दो या तीन चीज़ों को तो एलिमिनेट कर ही देगा। समझ रहे हो बात को? तो इस तरीके से मैपिंग की जाती है। अब जैसे क्वेश्चन कैसे पूछेंगे वो, वो आपसे ये पूछेंगे कि भैया ये जो नॉर्थ साउथ कॉरिडोर है और ये जो ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर है, इसका जंक्शन पॉइंट क्या है। अब ये वही बच्चा बता सकता है जिसने इस तरीके से प्रिपेयर किया हो, बता ही नहीं पाएगा कोई बच्चा। समझ रहे हो? तो इंपॉर्टेंट चीज़ों पे ध्यान दो कि वो इंपॉर्टेंट चीज़ कौन-कौन सी आपसे पूछने की कोशिश कर रहे हैं। अब जैसे east west dedicated freight corridor है, है ना, वो आपसे सिंपली पूछ लेंगे कि ईस्ट से वेस्ट डेडिकेटेड फ्राइट कॉरिडोर में पहला पॉइंट क्या है ईस्ट का और वेस्ट का, ये पूछ लेंगे। समझ रहे हो बात को? वो आपसे ये पूछ लेंगे कि ये जो ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्राइट कॉरिडोर है ये किसने फंड किया है। अब ये क्वेश्चन का जवाब कैसे दोगे? ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्राइट कॉरिडोर आप बता ही नहीं सकते इसकी लोकेशन की साहिवाल से लेकर दनकुनी तक है और वर्ल्ड बैंक ने इसको ये किया है, फंड किया है। ये क्वेश्चन आपको इस तरीके से करके जाने पड़ेंगे, ठीक है। तो मैं उम्मीद करूंगा कि आप इस पे कमांड ज़रूर करोगे। ईस्ट कोस्ट कॉरिडोर, अब देखो मैंने आपको पढ़ाते हुए भी बताया था, मेजॉरिटी बच्चों को ये पता ही नहीं होता है कि ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्राइट कॉरिडोर और east west corridor, east west dedicated freight corridor ये अलग है। समझ रहे हो? पता ही नहीं होता है बच्चों को, बच्चों को पता ही नहीं होता है कि eastern dedicated freight corridor, east west dedicated freight corridor और ईस्ट कोस्ट कॉरिडोर, कोस्ट कोस्ट लग गया, ये अलग है। अब सोचो कितना आसान सा क्वेश्चन मुझे यहाँ बनता हुआ दिख रहा है कि ईस्ट कोस्ट कॉरिडोर कितने स्टेट से गुजरता है और उन स्टेट्स के नाम बताओ। अब बच्चे को पता ही नहीं है, वो बताएगा क्या? समझ रहे हो? उस बच्चे को पता ही नहीं है कि north south dedicated freight corridor और नॉर्थ साउथ कॉरिडोर में क्या डिफरेंस है, वो क्या क्वेश्चन का जवाब देगा। और आपको लगेगा कि यार upsc ऐसे कैसे क्वेश्चन बनाती है, डेडिकेटेड का मैप अलग पढ़ो, नॉर्थ साउथ का अलग पढ़ो, तो यही तो पढ़ना है। हार्डली दस मिनट का काम है, हमने साल भर चीज़ें पढ़ी हैं, ठीक है। पढ़ो, इस पर मेहनत करो, आखिरी टाइम पे पता रखो कि गोल्डन रोड के लिए है, डायमंड रेलवे के लिए है, कॉमन सी चीज़ें। अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है हरामी नाला। अब बच्चों को इसका नाम सुनने में ही मज़ा आ जाता है, बोले चलो कुछ तो अच्छा मिला। मगर दोस्त हरामी नाला के अलावा आपको दूसरी लोकेशंस पता करनी पड़ेगी। सोचो कोई ऐसा क्वेश्चन आपके सामने पटक दे कि जो हरामी नाला है ये किस क्रीक के सबसे पास में है, सर क्रीक, कजार क्रीक, कोरी क्रीक, ये क्वेश्चन पटक दिया, क्या जवाब दोगे? आपको ये पता होना चाहिए एग्जैक्टली कि हरामी नाला के सबसे पास में कौन सा पोर्ट आता है।
क्लियर हो रही है आपको बात? हरामी नाला क्या इंटरनेशनल बॉर्डर पे है तो कौन सी देश के साथ में बॉर्डर पे है? ठीक है, ऐसे क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। ठीक है, अब यहाँ पे जब हरामी नाला को आप पढ़ते हो तो यहाँ पे एक थालवेक प्रिंसिपल काम करता है। जब ऐसी क्रीक्स में ऐसी जगहों पे बाउंड्री को डिवाइड करना पड़ता है ना, तो कैसे होती है बाउंड्री डिवाइड, ये तो बहुत मुश्किल हो जाएगा, उसके लिए एक प्रिंसिपल काम करता है। ठीक है, ऐसे क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। अब जैसे अगर मैं इस चीज़ को इंटरनेशनल लेवल पे लेके जाऊं तो सिल्क रोड बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहता है। एक इतना इंपॉर्टेंट आर्टिकल इंडियन एक्सप्रेस में छपा था, क्योंकि India Middle East Europe economic corridor के बारे में तो सब पढ़ रहे हैं, मगर ये जो India Middle East Europe economic corridor है, इसमें ऑथर ने बताया था कि इसके ऐसा एंशिएंट ट्रेड रूट था रोमन एम्पायर में, उस ट्रेड रूट की यहाँ पे लोकेशन दी हुई है। विश्वास मानो अगर इन लोकेशंस को आपको दिया जाए एग्जाम में, मेजॉरिटी स्टूडेंट यहाँ पे फेल हो जाएंगे। अगर आपने इस मैप को 2 से 3 बार भी पढ़ा और इस आर्टिकल को समझा तो India Middle East Europe economic corridor के क्वेश्चन भी बनेंगे, सिल्क रोड के क्वेश्चन भी बन जाएंगे, साथ ही अगर कोई पोर्ट का क्वेश्चन आता है तो वो भी बन जाएंगे, जैसे अरिकामेडु बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे मुजरिस बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। इस तरीके से अगर आप पढ़ोगे तो इंटरनेशनल से आप नेशनल को कंपेयर कर करके भी पढ़ सकते हो। अब जैसे कुछ डिस्प्यूट्स पे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जैसे मैंने यहाँ पे एक डिस्प्यूट लिखा है किर्गिस्तान तजाकिस्तान बॉर्डर डिस्प्यूट के बारे में, तो यहाँ पे क्या इंपॉर्टेंट हो जाता है, यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाता है सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ के बारे में जानना। बहुत से लोगों को सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ के पांचों नाम भी नहीं पता होते हैं। बहुत से लोगों को यही नहीं पता होता है स्टूडेंट्स को कि चाइना के साथ कौन सी सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ बाउंड्री को टच करती हैं। उनको यही नहीं पता होता है कि यहाँ पे कैस्पियन सी से कौन से देश टच करते हैं, आरएल सी से कौन से देश टच करते हैं और लेक बालकश कहाँ पे आती है, नहीं पता होता। तो फिर सिलेक्शन होगा कैसे, खुद सोच के देखो। आपको ये पता होना चाहिए कि एससीओ में कौन सी एक देश सेंट्रल एशियन कंट्री का नहीं आता है। क्लियर? ये चीज़ें आपसे वो पूछेंगे और वो पूछ रहे हैं। अब यहाँ पे मैं एक और डिस्प्यूट डाल सकता था अजरबैजान और अर्मेनिया का, वो भी हमने पढ़ा है, अभी फ्यूचर में आपको दिख जाएगा। उस डिस्प्यूट के बारे में ऑलरेडी क्योंकि क्वेश्चन पूछे जा चक-, जा चुके हैं काराबाख, नागोर्नो काराबाख के बारे में, तो अब वो इस पे क्वेश्चन पूछ लेंगे। क्वेश्चन का पैटर्न वही रहेगा, बस चीज़ें वो तो बदलना पड़ेगी ना, वो भी इतने समझदार हैं। अब इसी के जैसा मैं एक और क्वेश्चन आपको बताता हूँ। जैसे आप लोग इंडिया श्रीलंका के बारे में न्यूज़ पढ़ रहे हो पूरे साल भर, आप लोग इंडिया मालदीव्स के बारे में न्यूज़ पढ़ रहे हो पूरे साल भर। अब ये सोच के देखो कि क्या आप लोगों को ये मैपिंग करनी चाहिए या नहीं कि श्रीलंका के मेजर पोर्ट्स देख लें एक बार कहाँ पे लोकेटेड है, एक बार ये देख लें कि श्रीलंका में जो मेजर लोकेशंस न्यूज़ में रहीं वो कौन-कौन सी है और कहाँ पे है। अगर आपसे कोई पूछ ले कि जो थर्टीन्थ अमेंडमेंट है वो मेजरली कहाँ पे हमारे वाले लोग रहते हैं, तमिलियंस, तो वो ये वाले रीजन में रहते हैं, जाफना वाले में। वो आपसे ऐसा क्वेश्चन बना के पूछ लेंगे कि कोलंबो जो है वो नॉर्दर्न मोस्ट पार्ट में रिसाइड करती है, कैपिटल जो है उनकी। आपको पता होना चाहिए, नहीं वो नीचे, ऊपर तो जाफना बैठा है, समझ रहे हो। इसी के साथ साथ जो श्रीलंका है वो इक्वेटर पे आता है क्या, इक्वेटर से नीचे आता है, ऊपर आता है, ऐसी चीज़ें आपको पढ़ना पड़ेंगी, ठीक है। अब जैसे मैंने आपको श्रीलंका का बताया, ऐसे ही आपको मालदीव्स में भी प्रिपेयर करना है, हमने पढ़ा हुआ है, Telegram Channel पे आप जाके देखो, आपको सारी चीज़ें मिलेंगी, ठीक है। तो इस तरीके से आपको कंट्रीज़ की मैपिंग करनी पड़ेगी। फिर जैसे हमारे जो आसपास के देश हैं, अब जैसे पाकिस्तान में किस चीज़ की मैपिंग करोगे, आपको वहाँ पे गिलगित बल्तिस्तान की मैपिंग करनी पड़ेगी बहुत अच्छे से, है ना, बहुत ज़्यादा डिस्टेबलाइज्ड एरिया है। आपको सीपीसी कॉरिडोर की मैपिंग करनी पड़ेगी, राइट। आप लोगों को जैसे नगोर्नो काराबाग जो है, ऐसा नहीं कि इसको छोड़ देना है क्योंकि अब एक बार पूछ चुके हैं। जैसे चाबहार पोर्ट हो गया, इसकी मैपिंग करनी पड़ेगी। ग्वादार पोर्ट, चाबहार पोर्ट को कैसे हम अफगानिस्तान से कनेक्ट कर रहे हैं ताकि यहाँ से हम ईरान जाएं, ईरान से अफगानिस्तान में हमको एक्सेस मिल जाए, ये आपको पढ़ना पड़ेगा। आपको पढ़ना पड़ेंगे जो अलग अलग आइलैंड्स, जैसे ग्वांटामो बे, जैसे कोको आइलैंड, ये न्यूज़ में क्यों रहे, ये कहाँ पे लोकेटेड है। फिर एक बहुत ही ज़्यादा प्रोबेबल क्वेश्चन मुझे इस साल आता हुआ दिख रहा है, वो है रशिया पे। रशिया की मैपिंग इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो चुकी है यूक्रेन से भी ज़्यादा। यूक्रेन क्राइसिस तो एक मुद्दा है ही, जिस कारण से रशिया की मैपिंग पूछी जाएगी। आप लोग ये बात जानते हो नहीं, रशिया के व्लादिमीर पुतिन साहब बार बार अलग अलग देशों को उनके ईस्टर्न रीजन में बुला चुके हैं कि आओ निवेश करो हमारे ईस्टर्न पार्ट में, जो कि अभी खाली पड़ा है, और उसके लिए एक अलग से फोरम का नाम दिया जाता है। अगर आपको नहीं पता तो उस फोरम का नाम पढ़ के जाना और एग्जैक्टली पढ़ के जाना कि उस फोरम में क्या-क्या चीज़ें होती हैं। उसका जवाब है ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम, ठीक है, इसी के लिए बनाई है। खैर वापस से आते हैं। अब यहाँ पे क्या इंपॉर्टेंट है, जैसे Ural mountain multiple time question पूछ चुके हैं। अब वो कितना आसान सा क्वेश्चन पूछेंगे कि रशिया जो है वो ईस्टर्न पार्ट में बार बार इन्वेस्टमेंट्स को बुला रहे हैं और यहीं पे उनकी कैपिटल लोकेटेड है। बताओ रशिया की कैपिटल क्या है और वो कहाँ पे लोकेटेड है, दिख रहा है आपको? रशिया की कैपिटल के पास में कौन सी लेक आती है जो बहुत इंपॉर्टेंट है। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि रशिया के वेस्टर्न साइड में रशिया कौन-कौन से देशों के साथ में बाउंड्री टच करता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा। ये यहाँ पे बेलारूस बैठा है, लुकाशेंको।
बायां हाथ है पुतिन का, ठीक है। आपसे नदियां पूछी जाएंगी, वोल्गा नदी ये नहीं पूछेंगे क्या? Ob river, Lena river, lake Baikal पूछेंगे ये, ठीक है। ये तो हो गई एक चीज। मैं आपको एक और चीज बताता हूं, आप अगर मेरी बात ना मानो तो न्यूज़पेपर की तो मानोगे। इतना important article India and North Sea route पे छापा था द हिंदू ने, एक एक शब्द हमने इसका पढ़ा था और आपको पढ़ना चाहिए अगर आपने अभी तक नहीं पढ़ा है तो। इसमें एक एक लोकेशन उन्होंने बताई थी कि रशिया में जो पहले ऊपर का पार्ट मतलब कि आर्कटिक रीजन बर्फ से पूरा जमा रहता था, क्लाइमेट चेंज के कारण ये पिघल रहा है, अब यहाँ पे शिप्स दौड़ेंगी। यहाँ पे आपको नहीं लगता कि यहाँ पे वो बैरेंट सी, कारा सी, लैप्टेव सी इनको अरेंज करने के लिए बोलेंगे ईस्ट से वेस्ट में, या सिंपली ऐसा क्वेश्चन पटक देंगे कि इनमें से कौन सा सी यहाँ पे नहीं आता है? क्या आप एलिजिबल हो उस क्वेश्चन को आंसर देने के लिए? सोच के देखना। यहाँ पे मुरमांस्क लोकेशन बहुत बहुत ज़्यादा न्यूज़ में चल रही है, बहुत से स्टूडेंट्स को ये नहीं पता होगी। कोशिश करो कि ये गलतियां ना हो, जो चीज़ साल भर हमारे आंखों के सामने रही मगर फिर भी आपने प्रिपेयर नहीं करी। अब साल भर आंखों के सामने रहने का मतलब होता है जैसे इंडिया और मालदीव के रिलेशन, हर किसी ने मालदीव की लोकेशन को पढ़ा है। अगर आपसे बोल दिया जाए कि मालदीव्स और लक्षद्वीप को कौन से डिग्री चैनल डिवाइड करती है, मेजॉरिटी बच्चे खत्म हो जाते हैं यहाँ पे, मेजॉरिटी बच्चे। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि जो माले है वो कहाँ पे लोकेटेड है, वो करवीड़ा चैनल और वेलमांडू चैनल के बीच में आती है क्या? आपसे अगर पूछ लिया जाए कि इक्वेटर चैनल कहाँ पे आती है, इस टाइप से इस डेप्थ में आपको मैपिंग करके जानी है जो टॉपिक बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहते हैं। अब जैसे एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कॉरिडोर सब जानते हो इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मल्टीपल आर्टिकल छपे हुए हैं, मल्टीपल आर्टिकल। अब अगर आपको एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कोऑपरेशन की कंट्रीज़ के नाम नहीं पता तो बताओ फिर ये किसकी गलती है। आपको एक एक देश के नाम यहाँ पे पता होने चाहिए, पता नहीं होने चाहिए, रटे होने चाहिए टिप्स पे कि हाँ एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कोऑपरेशन मैंने साल भर पढ़ा है, ये तो मुझे आता ही है, और सिर्फ आता नहीं है, ऐसा आता है कि मैं फोड़ दूंगा। अब यहाँ पे जब मैं इतनी बातें बता रहा हूँ तो दूसरे अग्रीमेंट भी हैं, जैसे C P T P P, agreement on government procurement, North Sea summit, North Sea route, ये सारे टॉपिक जो हैं ये पूरे साल न्यूज़ में बने रहे। इकोवास, इकोवास की कंट्रीज किसको नहीं आती? अगर आपको ये कंट्रीज के नाम नहीं आ रहे इकोवास के, तो ये सोचने वाली बात है, आपको आना ही चाहिए। अब आप में से किसको ये बात नहीं पता है कि अफ्रीका पे हर साल पिछले चार साल से हर साल upsc क्वेश्चन पूछ रहा है।
अब ये आपका दायित्व तो बन चुका है कि आप अफ्रीका के, क्योंकि वो इतना स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट कॉन्टिनेंट बन चुका है भारत के लिए कि हम हर देश से इंडिविजुअल लेवल पे कनेक्ट होने की कोशिश कर रहे हैं। तो वहाँ की जितनी भी इंपॉर्टेंट देश हैं, जितनी भी इंपॉर्टेंट लेक्स हैं, ये आपका दायित्व है कि आप इनको पढ़ के जाओ, ठीक है। तो देखो, मैंने यहाँ पे जितनी चीज़ें मैं बता सकता हूँ वो बताने की कोशिश की है। ऑलरेडी मैं टेलीग्राम पे हर चीज़ को पूरे साल भर तक आप लोगों के लिए अपलोड कर चुका हूँ, जहाँ से आप इसको देख सकते हो, इसकी मदद ले सकते हो और इसके बिहाफ पे अपनी तैयारी को और ज़्यादा बेहतर बना सकते हो। ये जो पर्टिकुलर वीडियो था ये सिर्फ आपको ये दिखाने के लिए था और आपकी एक रिदम बनाने के लिए था कि आपको किस तरीके से अपनी पढ़ाई को शुरू करना चाहिए या मैपिंग में बहुत रगड़ के प्रैक्टिस करनी चाहिए, डेट्स इट, क्योंकि सारे टॉपिक्स को कवर कर पाना यहाँ पे नामुमकिन है। तो इसी उम्मीद में कि आप इस लेक्चर से बहुत अच्छा सबक लेके जा रहे हो और आपको मैपिंग में किस तरीके से पकड़ बनानी है, जो साल भर न्यूज़ में चलते रहे उस पर किस तरीके से आपकी एक सोच डेवलप करनी है एग्जाम के लिए। तीन महीने हैं, हर चीज़ पॉसिबल है, सिर्फ आपको एक एक्स्ट्रा एफर्ट देना पड़ेगा। और अगर आपको इसकी हेल्प चाहिए तो आप इन पीडीएफ्स को डाउनलोड कर सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मेंशन है वेबसाइट की, जहां पे जाके PDF के कोर्स को आप एनरोल कर सकते हो। यहाँ पे आपको सारी पीडीएफ्स मिल जाएंगी। That's it from my side for this particular topic. In then keep shining, have a good day.